हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका स्वागत है अपने YouTube channel vinaykipathshala में। और आज बच्चों हम लोग exercise 4D जो कि कक्षा 7 की गणित की इकाई 4 रचनाओं से ली गई है, इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। तो बच्चों देर किस बात की, चलते हैं क्लास में और देखते हैं कि क्या है इस एक्सरसाइज का प्रश्न नंबर 1। तो पहला प्रश्न हमारा दिया गया है कि एक रेखाखंड ए बी खींचिए, इस पर कोई बिंदु एम अंकित कीजिए, एम से होकर रेखाखंड ए बी पर एक लंब पटरी व प्रकार की सहायता से खींचिए। तो सबसे पहले कह रहा है कि एक रेखाखंड खींचो और इसी पे कोई बिंदु एम होना चाहिए। तो एक रेखाखंड हमने ले लिया, ठीक, नाम दे दिया हमने ए बी। अब इसी पे हमें कोई बिंदु लेना है एम, मान लिया हमने ये बिंदु ले लिया एम। अब कह रहा है इस बिंदु पे लंब रेखा खींचनी है। तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो बिंदु होगा इस बिंदु से एक चाप इस तरीके से लगाएंगे, ठीक। अब ये दोनों जगह से काटा है ना, तो दोनों जगह से चाप आगे लगाएंगे, एक निश्चित आप चाप ले लेंगे कोई भी। ये इधर हो गया और इधर से ये हो गया। जहाँ पे इसने काटा वहाँ से हम एम को मिला देंगे। और इस प्रकार से दिए गए बिंदु पर ए बी रेखा के लंबवत रेखा हमारी आ चुकी है। एम एन अगर हमने इसको दे दिया तो ए बी और एम एन आपस में कैसी हैं, लंबवत रेखाएं हैं। बीच का कोण है 90 अंश का। और इसी के साथ हमारा ये प्रश्न नंबर 1 कंप्लीट होता है। I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब चलते हैं हम लोग दूसरे प्रश्न पर। तो बच्चों हमारे यहाँ पर दूसरा प्रश्न है कि एक रेखाखंड पी क्यू खींचिए, कोई बिंदु आर लीजिए जो रेखा पी क्यू पर ना हो, आर से होकर रेखा पी क्यू पर एक लंब खींचिए। यहाँ पे सिचुएशन थोड़ी सी डिफरेंट है और वो ये है कि जैसे मैंने रेखाखंड ले लिया ये ए बी, पिछले प्रश्न में बिंदु हमने यहीं पे माना था, इस प्रश्न में बिंदु कहीं दूसरी जगह है, मान लो यहाँ पे बिंदु है, ये है हमारा आर, ठीक है। अब प्रश्न ये कह रहा है कि इस बिंदु से होती हुई इस रेखा से लंबवत रेखा खींचनी है। तो जो भी हमें बिंदु दिया जाएगा वहाँ पे हम रखेंगे प्रकार की नोक। तो यहाँ पे नोक रख के चाप ऐसा लगाएंगे जो नीचे जो रेखा दी गई है उसको दो जगह से काटे, ठीक है। तो ये रेखा एक यहाँ से काट रही है और दूसरी यहाँ से काट रही है। अब इन दोनों जहाँ पे रेखाएं काटी हैं वहाँ से हम प्रकार की नोक रख के एक चाप इस तरफ से, एक चाप इस तरफ से।
जहाँ पे ये चाप काटे हैं वहाँ हम इसको और ये जो आर बिंदु था इससे होती हुई एक रेखा खींच देंगे। ये जो रेखा हमें मिली इसको हमने एम नाम दे दिया, इसको यहाँ पे तो आर बिंदु था ही, तो आर एम जो है रेखा ए बी के लंबवत रेखा है, ये कोण होगा नब्बे अंश का, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि कोई रेखा दी जाएगी और बिंदु जो होगा वो रेखा पे ना होके रेखा से अलग होगा, उस स्थिति में हम नब्बे अंश का कोण कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों ये था प्रश्न नंबर दो, I hope आप लोग समझ गए होंगे। और अब हम लोग चलते हैं इस एक्सरसाइज के अंतिम प्रश्न यानी प्रश्न नंबर तीन पर। तो बच्चों हमारा यहाँ पर तीसरा प्रश्न है कि पाँच सेमी का एक रेखाखंड एम एन खींचिए, रेखाखंड एम एन पर एक बिंदु पी लेकर बिंदु पी से रेखाखंड एम एन पर एक लंब खींचिए। यहाँ पे उसने क्या किया है, रेखाखंड की नाप उसने बता दी है पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हो गया पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड, नाम इसका दिया गया है एम एन पाँच सेंटीमीटर। अब कह रहा है रेखाखंड पे ही एक बिंदु कोई पी है, मान लो हमने यहाँ पे बिंदु मान लिया पी। अब इस पर एक लंब रेखा खींचनी है पी, बिंदु पी से। तो देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक चाप लगाएंगे, ये हो गया। अब इधर ये चाप काट नहीं रहा है तो इसको इधर हम डैश डैश करके बढ़ा देंगे, ठीक है। अब ये एक यहाँ पे काट रहा है, एक यहाँ पे काट रहा है, यहाँ से दो चाप हम ऊपर की तरफ लगा देंगे, यहाँ से यहाँ से, ये दोनों चाप यहाँ पे मान लेते हैं ओ बिंदु पे काटे, तो ओ और पी को आपस में मिला देंगे। तो ये जो ओ पी रेखाखंड हुआ ये एम एन के लंबवत है, ये था एन और ये कोण हमारा जो है ये नब्बे अंश का है। तो ये एम एम एन रेखा पे ओ पी रेखा लंबवत खींच दी बिंदु पी से होते हुई जो जा रही है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि ये तीनों प्रश्न बहुत आसान थे, सिर्फ लंबवत रेखा खींचनी थी। और लंब रेखाएं दो तरह से पूछता है प्रश्न, एक तो रेखा दे देगा और इसी पे कोई बिंदु दे देगा और यहाँ से रेखा खींचनी होगी, दूसरा रेखाखंड दे देगा और बिंदु बाहर दे देगा कहीं, तो वहाँ से रेखा खींचनी होती है। दोनों में सेम काम होता है। इसमें क्या करते हैं, इसी पे चाप लगाते हैं इस तरीके से, और जहाँ से ऊपर चाप लगा देंगे, रेखा खींच देंगे। यहाँ से क्या करेंगे, इसमें यहाँ से चाप लगाते हैं इसी पे, इस तरीके से काटेगा, जो बिंदु आएगा वहाँ से चाप हम लोग ऊपर लगा देते हैं और मिला देते हैं, और इस प्रकार से लंब रेखा हमारी बन जाती है। ठीक है, तो इसी के साथ ये प्रश्न और ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। I hope कि आप लोगों को ये एक्सरसाइज समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आने पर इसको लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।